जय श्री राम भक्तों, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता की। कैसे हो आप सब? आशा करते हैं कि आप सब जो हैं सुरक्षित हैं, स्वस्थ हैं और बालाजी महाराज माँ अम्बे की कृपा आपके ऊपर बनी हुई है, यही कामना दिल से करते हैं। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि हर रोज़ एक वीडियो आप तक लाने की पूरी कोशिश रहती है और हमारी ये भी कोशिश रहती है कि आप तक जो है ज्ञानवर्धक वीडियो ही पहुंचाई जाए। तो आज हम जानेंगे जैसे कि होली आ रही है, होली का समय चल रहा है और कोई ऐसा मंत्र या कोई ऐसा साधना हमें बताएँ जिससे जो है हमें हनुमान जी बाबा की कृपा हम प्राप्त हो सके, हनुमान जी की कृपा के पात्र बन सके। तो अंत तक बने रहें। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में सबसे पहले पहुंच जाए और इंस्टाग्राम पे भी ज़रूर फॉलो करें। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। मेहंदीपुर की पवित्र कृपा आपके परिवार पर निरंतर बरसती रहे। और श्री बालाजी महाराज, जिस प्रकार से लॉकडाउन था और लॉकडाउन की अवस्थाएँ हुई थी, तो बाबा ने भी मान लो जो है ऑनलाइन रूप रूप के माध्यम से मान लो प्रचारिक रूप में कार्य स्टार्ट कर दिया, क्योंकि आपको हर बात की सूचनाएँ, जैसा कि मैंने पहले बोला था कि जिस चीज़ का इंतज़ार था वो चीज़ हो ही गई। मेहंदीपुर मेहंदीपुर बालाजी में जैसे कि निर्माण कार्य में Holi dehan का कार्य नहीं हुआ, तो कल की वीडियो मैंने उसी पे बनाई है, क्योंकि मेरे मन में पहले ही ऐसा लग रहा था, बोर्ड तो छाप दिया ही था, तो कल फोटो भी आ गई, तो मेहंदीपुर में हमने परसों बनाई थी वो वीडियो।
परसों बनाई थी हमने।
तो सबसे बड़ी बात होती है कि होली क्या है, होली होली के अंदर ऐसा क्या होता है कि जो शक्तियां जागृत होती हैं, तामसिक शक्तियां जागृत होती हैं, दैविक शक्तियां जागृत होती हैं, ऐसा क्या होता है? अदल और बदल का जो मौसम का स्वभाव है, जिस प्रकार से आप जानते हो, भली भांति परिचित हो कि जब मौसम में परिवर्तन होता है तो हमारे जो जुकाम है, सर्दी का जुकाम, जैसे कि एकदम बॉडी के अंदर हार्मोन्स में चेंजिंग हो जाना, तो इस प्रकार का भी परिवर्तन हमारे शरीर में होता है, हमारे स्वभाव में भी होता है, क्योंकि भोजन जो है वो जो भोजन की जो हमें आदत बन गई है, जैसे कि कोई व्यक्ति सर्दियों में घी का सेवन करता है तो फिर जैसे कि गर्मी पड़ जाती है, लू पड़ जाती है, तो वो चीज़ों का नहीं ज़्यादा लस्सी चलने लग जाती है।
बॉडी में भी परिवर्तन
तो उस प्रकार से, ऐसी प्रकार से ही अपने जीवन के अंदर आपको एक जो ये जो समय होता है ये बदलाव का होता है। इस बदलाव में हमें ऐसा क्या-क्या कार्य करें और जो बदलाव का जो भी समय होएगा उसमें कोई ना कोई बल बहुमूल्य चीज़ का उत्पन्न जरूर होएगी। जैसा कि करा कराई जो लोग करते हैं, तो हमें ऐसा क्या करना चाहिए कि जो हम जन कल्याण कार्य के लिए इस्तेमाल कर सके, अपने घर के बचाव के लिए इस्तेमाल कर सके, अपने जीवन को बहुमूल्य बनाने के लिए इस्तेमाल कर सके।
अगर क्योंकि समय, कहते हैं ना, समय ही तो बलवान होता है, कहते हैं समय जो है परिवर्तनशील है और समय की मार जो है हर व्यक्ति नहीं झेल सकता, क्योंकि समय अपने समय के अनुसार हर व्यक्ति को दंड जरूर देगा। जो किसी का बुरा करता है, किसी का कार्य खराब करता है या किसी प्रकार से, समय उसको राउंड फिगर में घूमकर वहीं आता है, क्योंकि समय जो है इस प्रकार से है। जिस प्रकार से पानी का स्वभाव है, वो पहाड़ों से जो फिसल कर जो पानी जो नीचे नदी नालों नालों में बहता है और फिर जाकर वाश होकर बादल ले जाते हैं, फिर पहाड़ों में आता है, घूमकर फिर बर्फ में परिवर्तन होकर फिर पगलता है।
हाँ, नदियों में बर्फ के रूप में कन्वर्ट हो
तो इस प्रकार से तो शून्य तो है ही। अब अपने जीवन को हमने जो बहुमूल्य बनाना है उसके लिए हमें क्या करना चाहिए? जैसा कि पूर्णिमा का दिन होता है, जैसा कि आपको पता है कि होली जो है वो पूर्णिमा पे होती है और जो दिवाली है वो अमावस्या पे होती है, अमावस्या की अघोर काली रात पे। तो उसी प्रकार से जो पूर्णिमा है, हनुमान जी महाराज की जो कृपा है पूर्णिमा पर आप भरपूर प्राप्त कर सकते हो। ये जो पूर्णिमा होती है बहुत ही ज़्यादा ताकतवर होती है, क्योंकि इस पूर्णिमा पर प्रहलाद जैसे भगत ने भी अपना इतिहास रच दिया, क्योंकि उन्होंने भी भगवान की पूजा याचना कर कर भगवान के प्रति निष्ठा भावना रखकर पूर्ण रूप से विश्वास रखकर वो बैठ गए और जले नहीं। जो आशीर्वाद था वो बद्दुआ में बदल गया, जो वरदान था वो जो वरदान था उसका भी खंडन हो गया, क्योंकि होलिका, जो होलिका को घमंड था, अहंकार था, लेकिन भगवान ने ऐसा चमत्कार किया, प्रहलाद की जब लाज बचाई तो होलिका जो थी वो खुद ही स्वाहा हो गई। लेकिन जो प्रभु भक्त थे वो जो थे वो एक दे एक इतिहास के पन्नों में साक्षी हो गए प्रहलाद कि हाँ भी जब जब प्रहलाद का नाम आएगा तब तक नरसिंह अवतार के साथ हमेशा प्रहलाद का नाम आता है, विष्णु भगवान के साथ हमेशा प्रहलाद का नाम आता है। जब भी भगवान विष्णु का और जब भगवान विष्णु का नाम लिया जाता है तो भक्त प्रहलाद का नाम भी लिया जाता है।
भगत।
तो इसी प्रकार से इतिहास के पन्नों में साक्षी हो गए। अब आपने करना क्या है, ये जो बहुमूल्य समय है, देखो शुरू में जो भी कोई बात होती है उसको बताना बहुत ही जरूरी है। हम क्यों करें ऐसी पूजा, किस लिए करें, हमें इस बात का पता होना चाहिए इस पूजा से हमें किस प्रकार के लाभ उत्पन्न हो सकते हैं। तो हमने क्या करना है, एक छोटी सी साधना आपको बताते हैं। किसी भी मंत्र को जागृत करने के लिए और एक समय ही बलवान होता है, एक समय ही उचित होता है। तो आज अगर आप होली के दिन जो भी कोई भक्ति भाव करते हो वो कभी जो भी निष्फल भाव से करोगे वो कभी ना कभी आप ये मत सोचना व्यर्थ नहीं जाएगी, आपके जीवन में बदलाव जरूर लाएगी, आज नहीं तो कल जरूर लाएगी। क्योंकि उस भक्ति को करने के लिए क्या-क्या चीजें साक्षी होती हैं। आप एक बात हो, जब आप कोई भी भक्ति करते हो तो जल का लोटा भी होता है, जोत भी होती है, तो भगवान और जो वायुदेव भी आपको देख रहे होते हैं, तो भगवान की कृपा भी आपको देख रही होती है कि ये व्यक्ति भग-, जो भक्त है वो पूजा याचना कर रहा है। इस प्रकार के समय में अधिकतर लोग क्या है, मदिरा का पान करेंगे, झूमेंगे, नाचेंगे, गाएंगे और ऐस परिस्थिति के, लेकिन जो भगत व्यक्ति होगा वो पूजा भगवान के साथ करेगा, भगवान के प्रति उसके भाव जो है भगवान के प्रति होंगे, और जो भगत होंगे वो भगवान के साथ होली मनाएंगे, तो उस होली में प्रभु, जब प्रभु खुश हो जाएंगे तो आपको वरदान भी दे जाएंगे। अब मैं आपको एक मंत्र दे रहा हूं, अगर आपको कष्ट रहता है, संसारिक आपको आपके काम धंधे में आपको रुकावटें रहती हैं, या किसी भी प्रकार की ग्रस्त में कहीं भी कहीं आप तंग रहते हो, तो इस इस होली पर इस मंत्र का जाप कीजिए।
रुकावट है,
आपको यकीन मानिए आपके घर में खुशहाली आ जाएगी। जैसा कि आपको पता है कि रामायण जो है वो सिद्ध है, क्योंकि भगवान के द्वारा जो कृपा हमारे पास आई है, और प्रभु हनुमान जी महाराज रामायण सुनने से अति ज़्यादा प्रसन्न होते हैं, राम नाम से अति ज़्यादा प्रसन्न होते हैं। तो मैं रामायण की एक चौपाई का एक मंत्र के रूप में आपको देता हूँ। उस चौपाई को आपने कंटिन्यू करना है और उस चौपाई से आप अपने व्यापार को सुरक्षित कर सकते हो, आप अपने कारोबार को सुरक्षित कर सकते हो, आप अपने बच्चों को सुरक्षित कर सकते हो, आप अपने परिवार को सुरक्षित कर सकते हो। चौपाई में क्या है, करना किस प्रकार से, एक जल का लोटा लेना है और कोई भी मैं बड़ी पूजा आपको नहीं बता रहा, सिर्फ एक रुद्राक्ष की माला है तो रुद्राक्ष की माला ले लीजिए और 11 माला ही करनी है, सिर्फ गाय के घी से करनी है, गाय का घी जल में आपने ज्योति जलानी है।
जोत
और इस माला को करने में आपके जो भाव है भगवान के प्रति अटूट होने चाहिए, क्योंकि कोई भी बड़ी साधना होती है उसमें आदमी का ना, जब हम कह देते हैं टारगेट कहते हैं, तो टारगेट में ही घबरा जाता है व्यक्ति, ओ हो हो इतने सारे मंत्र, ये तो हरा मतलब ये तो होने नहीं। तो 11 माला का ही आप मंत्र कीजिए और 11 इस मंत्र को अगली होली तक करते रहिए। फिर उसके बाद चाहे आप एक माला करो या आप 21 मंत्र का जाप करो, वो आपके भाव के ऊपर है। और यकीन मानिए जब इस मंत्र को, क्योंकि समय बलवान होता है, जिस समय पर आप इस मंत्र को उठाओगे उस, उस मंत्र का जो समय होगा वो देखने लायक होता है, क्योंकि उस दिन भगवान खुश होते हैं।
उठाएंगे
लोग प्रभु के साथ जो है कान्हा जी के साथ भी खेलते हैं, श्री बालाजी के साथ भी खेलते हैं, माँ दुर्गा के साथ भी खेलते हैं, जो जिसके जो इष्ट है उनके साथ वो होली खेलते हैं।
लड्डू गोपाल कान्हा जी के साथ भी होली देवी देवताओं
मंत्र क्या है, मंत्र नोट कर लीजिए, मंत्र में जो है त्रुटि नहीं होनी चाहिए। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रभु सुदशरथ अजर बिहारी, दीन दयाल विरद संभारी, हरुनाथ प्रभु मम संकट भारी, हरुनाथ प्रभु मम संकट भारी। तो इस जगह पे आपने मम संकट भारी लगा दिया। अब इसको आप जब मंत्र का यही माला का जाप करना है आपने, और जब ये मंत्र आप 11 माला आपकी कंप्लीट हो जाए, जब आपकी 11 माला पूर्ण हो जाए, किसी हनुमान जी के मंदिर में जाकर आपने जो जैसे कि मंगलवार के दिन एक नारियल की भेंट देनी है, एक नारियल की भेंट देनी है और उसका जो जल जो बचेगा उसका छिट्टा अपने घर में आकर देना है और अपने बच्चों को भी उसका पान करवाना है और नारियल का प्रसाद जो है अपने ग्रहण करना है इस पूर्णिमा पे। और अगले मंगलवार मतलब एक हफ्ते के अंदर, क्योंकि जो करा कराई होती है ना ये होलाष्ट के सिस्टम में ही हो जाती है। होली से पहले होलाष्ट लग जाता है। होलाष्ट पे भी मैं वीडियो बनाऊंगा कि होलाष्ट पे आपको अपने घर में अगर आप चाहते हो कि हाँ भाई होलाष्ट पर भी वीडियो बने तो ये भी मैं आपको बता दूंगा कि हाँ भाई आपके घर में क्या क्या सामान आपको रखने चाहिए होली के बचाव में। इस मंत्र की आपने माला जपनी है। माला जपने के समय में सबसे पहले गणपति भैया की माला होती है, फिर आपके गुरुदेव की माला होती है, फिर आराध्य देव और इष्ट देव की माला आप जाप कीजिए। जाप के उपरांत आपका मन जो है बिल्कुल शांत होना चाहिए, क्रोध से रहित होना चाहिए, मतलब क्रोध आपके मन में उत्पन्न नहीं होना चाहिए। शांत और शीतल मन से आपने जाप करना है। इस मंत्र को उठाना है, 11 माला करनी है इस मंत्र की। रात्रि को की करनी है, कम से कम 12 बजे के बाद करनी है आपने। जिस दिन जो पूर्णिमा है उसी दिन, अगले दिन तो फाग होता है, तो जिस दिन होली का दहन होती है उसी दिन आपने इस मंत्र का जाप करना है। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रभु सह दशरथ अजर बिहारी, दीन दयाल विरद समभारी, हरुनाथ प्रभु मम संकट भारी। कहने में तो ये दो, ये छोटी सी आपको चुपाई जो है, लेकिन बहुत पावरफुल चुपाई है। ये गोस्वामी तुलसीदास जी द्वारा ही रचित है और इस चुपाई के अंदर जो सिद्धियां हैं आपको उसका अनुमान नहीं लगा सकते आप। इस मंत्र से बहुत कुछ उत्कीलन हो सकता है, इस मंत्र से बहुत कुछ काम कर सकता है। इस मंत्र का जब आप जाप करोगे, सच्ची मन की निष्ठा करना जन कल्याण कार्य के हेतु के लिए, क्योंकि अपने परिवार की रक्षा के लिए कि मैं बालाजी का इस मंत्र का जाप जो भी व्यक्ति दुखी है कोई भी कर सकता है, चाहे कोई भी व्यक्ति हो, चाहे कोई बीमार है, रोगी है, पीड़ित है, या कहीं या कहीं गृहस्थी में लड़ाई भी है, तब भी आप अब मंत्र का जाप करने के बाद आपने जो जल का लोटा रखा है उससे अपने घर में छींटे करने हैं। जब आप मंत्र का जाप करोगे तब जो जल का लोटा होगा उसमें बालाजी महाराज से प्रार्थना करना, प्रभु इस मंत्र का जो अंश है इस जल के लोटे में आने के माध्यम से मेरे घर का रक्षा कवच भी बन जाए। और इस साधना से करने के बाद आपने भोग क्या लगाना है, भोग जो है गुड़ और थोड़ा सा गाय का घी, इस प्रकार का भोग लगाना है आपने हनुमान जी महाराज के आगे। तो इस प्रकार से आप जब ये साधना करोगे, आप खुद कहोगे कि जो गुरुजी ने अगले अगले साल तक आपको खुद को परिवर्तन महसूस होगा। मैं एक वीडियो ये भी बताऊंगा कि कौन सा मंत्र काम करने लग गया, ये कैसे पता करें, तो इस पे भी हमने एक वीडियो बनानी है। तो अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि जो है अधिक से अधिक लोगों तक ये ज्ञानवर्धक वीडियो पहुंच सके। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज। मेहंदीपुर की पवित्र कृपा आपका कल्याण करे और माँ जगत जननी माँ भवानी अम्ब के आपके घर में अन्नपूर्णा रूप से वास करे। जय माता की।